नमस्कार दोस्तों, श्री के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं Dr.Anand. दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ piles यानी कि बवासीर के बारे में, क्योंकि इस समय एक मौसम चेंज हो रहा है और काफ़ी सारे पेशेंट हमारे पास आ रहे हैं piles यानी कि बवासीर के बारे में और फिशर को लेकर के कि सर हमें piles या फिशर की प्रॉब्लम हो गई है, बहुत ज़्यादा जलन और कटन मच रही है हमारे एनस वाले पार्ट पे जहाँ से हम स्टूल यानी कि लैट्रिन करते हैं, बहुत जलन हो रही है सर, बैठ नहीं पा रहे, चल नहीं पा रहे, खड़े नहीं हो पा रहे। इवन लैट्रिन करने के बाद भी काफ़ी सारे टाइम तक बहुत ज़्यादा पेन, बहुत ज़्यादा जलन महसूस हो रही है। तो आज बात करेंगे इस वीडियो में इस टॉपिक पर बात करेंगे हम एक ऐसे होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन के बारे में जिसको कि आप यूज़ करके piles, फिशर इन दोनों से बच सकते हैं। साथ ही साथ जो आपकी जलन, कटन की प्रॉब्लम हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, पस निकल रहा है, म्यूकस निकल रहा है, उन सभी से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी के लिए भी किसी भी तरह का ट्रीटमेंट या इलाज चाहते हैं हमारी क्लिनिक से, तो हमारी क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो चलिए ये बात कर लेते हैं हम piles या फिशर संबंधी समस्याओं को लेकर के। देखिए, अक्सर जो भी इसमें मौसम बदल रहा है, हम अप्रैल में हैं और इस समय जो मौसम चेंज हो चुका है, इस समय गर्मी ठंड से गर्म पे आ चुके हैं हम। और अब जो मेरे पास पेशेंट आ रहे हैं वो piles यानी कि बवासीर के बहुत सारे पेशेंट आ रहे हैं, दूसरा फिशर के पेशेंट आ रहे हैं, फिशर के भी बहुत सारे पेशेंट आ रहे हैं। दोनों की कंप्लेंट्स ऑलमोस्ट सेम होती है, जैसे कि constipation यानी कि पेट साफ नहीं हो रहा है। दूसरा लैट्रिन करने वाला जो पार्ट होता है हमारा एनस में बहुत ज़्यादा चुभन हो रही है, बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है, जलन हो रही है और कटन महसूस हो रही है। पेशेंट बोलते हैं सर मैं बैठ नहीं पा रहा हूँ, बैठ जा रहा हूँ तो खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ, खड़ा हो रहा हूँ तो चल नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा पेन हो चुका है और हम परेशान हो चुके हैं इस चीज़ों से। साथ ही साथ बहुत सारे पेशेंट ये भी कंप्लेन करते हैं कि सर हमारा जो एनस का पार्ट है ऐसा लगता है वो उसमें कुछ निकल आया है, कुछ मस्सा आ गया है जो कि दर्द करता है चलने फिरने में, बैठने में। इवन हम जब स्टूल पास होता है यानी कि लैट्रिन करते हैं तो वहाँ पर भी तो दर्द होता है। इवन लैट्रिन करने के बाद काफ़ी समय तक दर्द बना रहता है और ये बहुत तकलीफ होता है, बहुत दिक्कत होती है। और कुछ लोगों का कंप्लेन ये भी रहता है कि सर जब भी हम स्टूल पास करते हैं तो पस निकलता है, स्टूल पास करते हैं तो हमें आपका ब्लीडिंग वहाँ पे निकलती है। तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो इन सारी समस्याओं को अगर हम देखें तो ये सारी समस्याएं बदलते मौसम के कारण होती है। खासतौर से जब हम पानी का इंटेक, वाटर का इंटेक हम कम करते हैं तो हमें इस समय पानी का इंटेक अपना बढ़ाना है, कम से कम चार लीटर पानी हमें पीना है। साथ ही साथ कुछ हमें डाइट का मैनेजमेंट भी करना है, जैसे कि बहुत ज़्यादा बाहरी फूड्स यानी कि जंक फ़ूड नहीं खाना है, घर का खाना खाना है, फाइबर युक्त खाना खाना है। दूसरा, बहुत सारी जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स आती हैं, नाम मैं नहीं ले रहा हूँ बट बहुत सारी कार्बोनेटेड ड्रिंक आती है, कुछ कोला में आती है, कुछ ऑरेंज फ्लेवर में आती है, उसको आप इग्नोर करिए। नॉर्मल आप पानी पीजिए, बहुत हुआ तो शिकंजी घर पे बना के पीजिए, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ इस समय जो मौसम है उसमें बहुत ज़्यादा दबा के खाना, दबा के खाना मतलब आप किसी पार्टी वगैरह में गए, वेज या नॉन वेज जो भी खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मसालेदार, बहुत ज़्यादा स्पाइसी या बहुत ज़्यादा ऑयली फूड्स को इग्नोर करिए, क्योंकि वो इस समय आपको प्रॉब्लम दे सकती है, क्योंकि खाना पचने में टाइम लग रहा है, तो पचने अगर नहीं पच रहा है तो आपको ये प्रॉब्लम कर देगा। तो अगर हम बात करें इन सभी सिम्टम्स के हिसाब से हम कौन सा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन यूज़ करें, तो यहाँ पर हमारे पास बैक्सन का पिलगो, यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक्सन का Pilgo Tablets का कॉम्बिनेशन है, और ये जो कॉम्बिनेशन है वो piles और फिशर के पेशेंट के लिए काफ़ी अच्छा है। जैसे मैंने सिम्टम्स बताए, एक्सटर्नल piles है, इंटरनल piles है, bleeding piles है, मस्सा आ जा रहा है, या जलन, कटन, चुभन की प्रॉब्लम है, मवाद निकल रहा है, पस निकल रहा है या ब्लीडिंग आ रही है, उन सभी पर ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। बात करें अगर इसके इंडिकेशंस पे, तो लिखा हुआ है for bleeding and painful piles, fissure in anal region, यानी कि जो हमारा लैट्रिन करने का रास्ता होता है, एनल का रास्ता होता है, वहाँ पर अगर आपको दर्द हो रहा है, जलन हो रही है, कटन हो रही है, तो बहुत अच्छा वर्क करता है। साथ ही साथ constipation और बैकएक, कब्ज़ की शिकायत और कमर दर्द में भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसका। And irritation due to worms, और अगर आपके पेट में प्रॉपर पच नहीं रहा है खाना, वॉर्म्स यानी कि कीड़े वगैरह हैं और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है, उलझन सी महसूस हो रही है, तो वहाँ पर भी ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा वर्क करेगी। अब बात कर लेते हैं इसमें किसमें कौन कौन सी मेडिसिन है, क्या क्या कॉम्बिनेशन है इसमें। तो सबसे पहली जो मेडिसिन आती है वो आती है रटानिया। रटानिया एक ऐसी मेडिसिन है जो piles और फिशर दोनों पे ही काफ़ी अच्छा वर्क करती है। साथ ही साथ ऐसे लोगों को जिनको जलन, कटन, चुभन की समस्या है, ऐसा फील होता है कि नाइफ यानी कि चाकू से घोप दिया गया है, इतना ज़्यादा तेज दर्द होता है, इतना चुभन होती है, वहाँ पर ये मेडिसिन काफ़ी अच्छा वर्क करती है। साथ ही साथ पस के साथ, जैसे कि साथ ही साथ जो लैट्रिन के साथ आपका स्टूल के साथ पस निकल रहा है, तो वहाँ पर भी मेडिसिन काफ़ी अच्छा वर्क करती है। नेक्स्ट मेडिसिन है आपकी हेमामेलिस। ऐसे लोग जिनको कि स्टूल के साथ, लैट्रिन के साथ ब्लड आ रहा है, लाल लाल डेड डेड आपको शीट पर दिखाई देगा कि ब्लीडिंग हुई है, तो वहाँ पर उन पेशेंट के लिए हेमामेलिस काफ़ी अच्छा वर्क करती है, वो इसमें पड़ा हुआ है। और जो भी लोग ये कंप्लेन करते हैं कि सर लगातार जो ब्लीडिंग हो रही है उसकी वजह से बहुत ज़्यादा वीकनेस आ रही है, कमजोरी आ गई है, या हमें एनीमिया की शिकायत है, वहाँ पर भी ये टैबलेट काफ़ी अच्छा वर्क करती है। नेक्स्ट मेडिसिन है आपकी एस्कुलस हिप।
जब हमारे गैस्ट्रिक जो आपका जीआईटी है उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है, प्रेशर किससे कहाँ से बढ़ रहा है, लीवर से प्रेशर आ रहा है, तो आपका फूड इंटेक काफ़ी ज़्यादा है, बहुत ही ऑयली फूड ले रहे हैं, हैवी फूड ले रहे हैं, पचने में दिक्कत हो रही है, तो पूरा प्रेशर आपके आ जा रहा है आपके एनस के पार्ट पर, और जो वहाँ की वेन्स है उनमें बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है, जिसकी वजह से वो फूल जा रही हैं, जो और आपको पेन कर रहा है, ब्लीडिंग आ रही है, यानी कि खून बह रहा है स्टूल के साथ साथ, और बहुत ज़्यादा पेनफुल कंडीशन हो गई है, जलन कटन की संभावनाएं हो चुकी हैं, तो वहाँ पर एस्कुलस हिप काफ़ी अच्छा वर्क करती है। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन आती है इसमें एलोज सिकोट्राना। जेली लाइक, यानी कि जेली की तरीके का आपका स्टूल हो रहा है, चिपचिपा स्टूल है, बहुत ही स्टिकी स्टूल दिखने को मिलता है। साथ ही साथ जो आपका एनस का पार्ट है उसके नीचे piles के मस्से आ गए और गुच्छे नुमा बहुत सारे जो है गुच्छे गुच्छे की तरह अंगूर की तरीके से एक गुच्छा बन गया है, तो वहाँ पर ये मेडिसिन स्पेसिफिकली काफ़ी अच्छा वर्क करती है। तो काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बनाया गया है बैक्सन की तरफ से Pilgo Tablets के नाम से। एक बार आप यूज़ ज़रूर करें अगर आपको piles या फिशर की समस्या है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। डोजेस की बात करें तो एक टैबलेट दिन में तीन से चार बार लेना है। अगर आपको bleeding piles वगैरह हो रही है तो आप आराम से इसको ले सकते हैं, और अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है तो आप इसको तीन चार टैबलेट दिन में एक एक टैबलेट करके तीन चार टैबलेट लीजिए और कम से कम तीन से चार महीने तक लगातार यूज़ करेंगे तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। मेडिसिन लोअर पोटेंसीज में टू एक्स और थ्री एक्स में तो कोई भी सच एस कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेंगे, तो आप लंबे समय तक भी इसको यूज़ कर सकते हैं। कहाँ पर मिलेगी तो ये बैक्सन की Pilgo Tablets वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहे हैं, वहाँ से मिल जाएगी, या फिर हमारी वेबसाइट W W dot Shree Homoeo centre dot com पर भी आकर के आप परचेज़ कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये मेडिसिन या ये वीडियो आपके किसी परिचित या दोस्त के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगी तो इसको ज़रूर से शेयर करिए उनके साथ, ताकि उनको जानकारी मिल सके और वो भी इस मेडिसिन को यूज़ करके अपनी जो प्रॉब्लम है उसको ठीक कर सकें, जो दर्द है, piles की प्रॉब्लम है, फिशर की प्रॉब्लम है, वो उसको दूर कर सकें। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर किसी भी तरीके का ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं, piles, फिशर, फिस्चुला या कोई और प्रॉब्लम है, हमसे बात करके तुम्हारी क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टेक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो मैं Dr.Anand मिलता हूँ आपसे इसी तरीके की अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।